Hi guys, I am Jaya, welcome to my new channel Roots2dreams। तो टाइटल पढ़कर आप लोग समझ ही गए होंगे कि वीडियो किस बारे में होने वाला है। बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं। यूट्यूब, आजकल छोटे से छोटा बच्चा यूट्यूब पर अपना चैनल क्रिएट करना चाहता है। क्यों? क्योंकि यूट्यूब है ही इतना बड़ा प्लेटफॉर्म जहाँ पर आप ज़ीरो इन्वेस्टमेंट में अपना पैशन फॉलो कर सकते हैं एंड इवन आप वहाँ से पैसे भी कमा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप अपना YouTube channel create करेंगे। दूसरी बात, मुझे व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम पर बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि मैं कोई ट्यूटोरियल वीडियो क्यों नहीं बना रही हूँ। तो गाइस, मैं आपको बताना चाहती हूँ, मेरा जो फर्स्ट चैनल है JayFusion, वो एक कुकिंग चैनल है और वहाँ पर मैं रेस्ट्रिक्टेड हूँ, ये सब Videos नहीं बना सकती। इसलिए मैंने आपके लिए ये चैनल क्रिएट किया है ताकि यूट्यूब से रिलेटेड आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो मैं आपकी यहाँ पर सॉल्व कर सकूँ। अब आप इतने सारे Videos देखते हैं यूट्यूब पर और कहीं ना कहीं हमारी एक दिमाग में एक बात हो जाती है कि अगर आपको यूट्यूब पर चैनल बनाना है तो आपको एक महंगा सा कैमरा चाहिए या फिर महंगा सा फ़ोन चाहिए। तो गाइस, यहाँ मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ कि ये सब आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपके पास मोबाइल है, उसमें कैमरा है, इज़ मोर देन इनफ आपको अपना एक चैनल क्रिएट करने के लिए, वीडियो शूट करने के लिए। इवन आपको माइक की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप बिगनर हैं तो आपका जो नॉर्मल ईयरफोन है आप उसका माइक भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से हम अपना एक चैनल क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपना एक गूगल अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमें टाइप करना है गूगल में क्रिएट गूगल अकाउंट। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा, जो लिंक है वो है क्रिएट योर गूगल अकाउंट। हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो साइड में हमें तीन डॉट्स मिल रहे हैं वहाँ पर क्लिक करना है और वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट, उस पर आपको टिक करना है और उस पर टिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन मिलेगी। यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम ऐड करना है। फर्स्ट नेम ऐड करने के बाद यहाँ पर आप अपना लास्ट नेम ऐड करेंगे। इसके बाद हमें अपना यूज़र नेम चूज़ करना है। तो यहाँ मैं जो मैंने अपना फर्स्ट नेम डाला था, लास्ट नेम डाला था, वही यूज़ कर रही हूँ और बीच में मैं नंबर्स यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से आपका कॉम्बिनेशन होना चाहिए, कैरेक्टर, नंबर्स और लास्ट में at the rate Gmail dot com, ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका आ जाएगा। इसके बाद हमें पासवर्ड ऐड करना है और पासवर्ड एट कैरेक्टर्स का होना चाहिए, ठीक है। इसमें आप एक कैपिटल लेटर, नंबर्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो पासवर्ड एंटर करने के बाद सेम पासवर्ड हमें कंफर्म भी करना होगा।
जैसे ही आप पासवर्ड एंटर कर देंगे, उसके बाद नेक्स्ट पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक दूसरा स्क्रीन ओपन होगा, जहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर ऐड करना है। और फ़ोन नंबर आप वही ऐड कीजिए जो कि आपका एक्टिव है, क्योंकि उसी पे आपको अपना एक वेरिफिकेशन कोड मिलेगा जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक किए हैं, इस तरह से हमें गूगल की तरफ से एक सिक्योरिटी नंबर मिलता है जिसे हमें यहाँ पर ऐड करना होगा। तो यहाँ पे एंटर किया मैंने। एंटर करने के बाद और वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से स्क्रीन ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर अपना एक रिकवरी ईमेल एड्रेस डालना है ताकि इन केस अगर आप पासवर्ड भूल जाएं तो वो एड्रेस से आप अपना पासवर्ड रिट्रीव कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना बर्थ डिटेल डालना है, मंथ, डे और ईयर। उसके बाद जेंडर सिलेक्ट करने के बाद आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, एक दूसरा पेज ओपन होगा। तो यहाँ गूगल आपसे पूछ रहा है कि आप गूगल की तरफ से कॉल्स, मैसेजेस, एड्स ये सब अगर रिसीव करना चाहते हैं तो आपको यस I am इन पे क्लिक करना है, अदरवाइज़ आप ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने स्किप पे क्लिक किया है। स्किप करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पेज गूगल का प्राइवेसी एंड टर्म्स होता है जिसे हमें एग्री करना होता है। तो यहाँ मैं I agree पर क्लिक कर रही हूँ। तो ये थी लास्ट स्टेप। जैसे ही आप I agree पर क्लिक करेंगे आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका होगा और इस तरह से आपको नेक्स्ट जो स्क्रीन है वो इस तरह से आपको दिखेगी।
तो हमारा गूगल अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब हमें यूट्यूब पर जाना है। यहाँ कॉर्नर पे हमें अकाउंट के साइन पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें साइन इन पे क्लिक करना है और उसके बाद ऐड अकाउंट करना है। जैसे ही आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर साइन इन पेज ओपन हो जाएगा। साइन इन पेज पर आपको वही ईमेल आईडी डालना है जो आपने गूगल अकाउंट में अभी क्रिएट किया था। तो यहाँ पर सेम ईमेल आईडी ऐड करने के बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमको पासवर्ड ऐड करना है जो हमने अकाउंट क्रिएट करते टाइम वहाँ पर दिया था। और जैसे ही हम पासवर्ड ऐड करेंगे उसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
इसके बाद अगर आप अपने नंबर पे मैसेजेस, नोटिफिकेशंस या फिर एड्स, जो भी यूट्यूब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है अगर आप रिसीव करना चाहते हैं तो यस I am इन कीजिए, अदरवाइज़ स्किप करके टर्म्स एंड पॉलिसीज़ को I agree कीजिए। जैसे ही आप ये करेंगे आपको नेक्स्ट पेज ओपन मिलेगा कि आप अपना जो डेटा है वो बैकअप करना चाहते हैं गूगल ड्राइव में। अगर करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर दीजिए, अगर नहीं करना चाहते हैं तो इसे ऑफ करके एक्सेप्ट करके नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। तो यहाँ आपका यूट्यूब पर भी साइन इन हो गया है। इसके बाद आपको अपने अकाउंट पर क्लिक करना है, उसके बाद योर चैनल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप योर चैनल पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना चैनल का एक नेम एंटर करना होगा, जो भी आप चाहते हैं वो नेम। यहाँ पर मैं अपना नाम ही ऐसे ही रख रही हूँ। इसके बाद हमें क्रिएट चैनल पर क्लिक करना है। तो जैसे ही यहाँ क्रिएट चैनल पर हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारा चैनल क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ होम पर जाएंगे तो यहाँ पर अभी कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है, इसलिए वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा। दैट्स इट, हो गया हमारा अकाउंट क्रिएट। था ना बहुत सिंपल। सो, इस तरह से आप भी अपना एक चैनल बना सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन से। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना ना भूलें। Thank you. Next video में हम जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।